Hello everyone, so I welcome you all to the YouTube channel of Winning Edge. और प्यारे बच्चों, जैसे कि आप सभी की बहुत डिमांड थी कि सर प्लीज़ आप क्लास नाइन्थ का कोर्स शुरू करिए, क्लास नाइन्थ का कोर्स शुरू करिए मैथ्स का। हम आपके इसी मोटिवेशन को देखते हुए या इसी कमेंट्स को देखते हुए हमारे अंदर भी एक मोटिवेशन आया और हमने सोचा कि क्यों ना हम नाइन्थ का मैथ्स का कोर्स शुरू करें। प्लीज़ बच्चों, पहली बात तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप प्लीज़ ये चैनल जो है प्लीज़ आप सब्सक्राइब करिए और प्लीज़ आप लोग अपने फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करिए। देखिए, आप सभी लोग Sainik School Class 9 की तैयारी कर रहे होंगे या rms क्लास 9 की तैयारी कर रहे होंगे, या इसके अलावा वो भी बच्चे होंगे जो तैयारी तो नहीं कर रहे बट वो अपना बेस बना रहे, क्लास टेंथ के लिए बेस बना रहे। क्यों? क्योंकि मैं इसमें सिंपल इंटरेस्ट पढ़ाने वाला हूँ, मैं इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ाने वाला हूँ, मैं इसमें आपका Ratio and Proportion पढ़ाने वाला हूँ, इसमें मैं एज वाले क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, इसमें मैं बहुत सारे ऐसे चैप्टर करा रहा हूँ जो आपका अल्टीमेटली एक बेस की तरह वर्क करेगा जब आप क्लास टेंथ में बोर्ड्स में होंगे। इसके अलावा वही वो सारे बच्चे जो कंपटीशन में अभी अभी उतरे हैं या जो कॉलेज गोइंग हैं और जो चाहते हैं कि हम तैयारी शुरू करें और जो सोच रहे हैं कि हमारी मैथ्स वीक है, तो प्लीज़ आप ये चैनल उनके साथ भी शेयर करिए, क्योंकि हम ज-, हम बनाने वाले हैं आपसे आपको ज़ीरो से हीरो। तो दूसरी बात मैं आपको ये कहना चाहता हूँ बच्चों, देखो दो वे में हम तैयारी करेंगे, एक वे वन वे नहीं होती कभी भी तैयारी। एक वे मैं आपकी तैयारी कराऊंगा यहाँ पे जिसमें मैं आपको क्वेश्चंस करवाऊंगा, दूसरा वे आप खुद क्वेश्चंस करेंगे और इसके अलावा आपको अपना डिसिप्लिन चेंज करना होगा। डिसिप्लिन कैसे चेंज कर सकते हैं? देखिए आपकी एज है, अब सबकी एज होती है। देखिए आप सभी के अंदर में मेरे को पता है कि हॉर्मोन्स का किक होता है क्योंकि आप सभी टीनेजर्स होंगे मैक्सिमम लोग, बट यही टाइम है जब आप हॉर्मोन्स को हॉबीज़ में कन्वर्ट करिए, अपनी हॉबीज़ को इंक्रीज़ करिए। आप टेबल टेनिस खेलते हैं तो टेबल टेनिस खेलिए, आप बुक रीड करते हैं तो बुक रीड करिए। आपके पास इतना अपॉर्चुनिटी, इतना टाइम है। देखिए ये बात कतई ही सच नहीं है कि जो आप सक्सेस पाओगे वो अपनी पेस पे पाओगे। मैं यहीं पे खड़ा हो जाता हूँ, मैं बोलूँगा ठीक है मैं अपनी पेस पे सक्सेस पा लूँगा, मैं दौड़ूंगा ही नहीं। If I am not attending the field तो मैं कैसे, how I am going to win the race. Okay, if I am not going to start the race then how I am going to win the race. तो एटलीस्ट आपको ये बात याद रखनी है, अगर आप यहाँ चैनल तक पहुँच चुके हैं तो यही मोटिवेशन आपको लास्ट तक का बरकरार रखना है। दूसरी बात, दूसरी बात मैं आपको ये एक और चीज़ बोलना चाहता हूँ, अभी से आप जो है अपना न्यूज़पेपर वाली जो रीडिंग, रीडिंग को एनहेंस करिए, इंक्रीज़ करिए। कैसे कर सकते हैं आप? न्यूज़पेपर पढ़िए।
अच्छे न्यूज़पेपर, जैसे आप अभी नए नए हैं तो शुरू करिए टाइम्स ऑफ इंडिया से, फिर धीरे धीरे द हिंदू की तरफ जाइए। मुझे पता है आप आप में से कई सारों के पेरेंट्स बोलेंगे अभी तो तेरी एज बहुत छोटी है। बच्चे जो कारनामे होते हैं वो छोटी एज में ही होते हैं, ये बात आपको याद रखनी है। देखो अभी से आप प्रिपेयर करोगे तो फॉर एग्जाम्पल आपको इंजीनियरिंग के लिए कॉलेज जाना है तो इंजीनियरिंग के लिए आप प्रिपरेशन ट्वेंटी वन के बाद शुरू नहीं कर सकते हो, आपको इलेवेंथ में शुरू करनी पड़ेगी। मतलब अगर वैसे तो आपको एट्थ से शुरू कर देनी चाहिए, बट एट्थ से अपना बेस स्ट्रॉन्ग करोगे तो मैथ्स स्ट्रॉन्ग होगी, ठीक है। और दूसरी बात, अगर आपको डिफेंस में जाना है तो आप क्या 21 साल से शुरू करोगे डिफेंस में जाने की तैयारी? तैयारी जो है वो अभी से शुरू करनी पड़ेगी आपको, तभी जाके आप जो है फॉरवर्ड जा सकते हो। और कुछ ऐसे बच्चे भी होंगे हमारे साथ जो 21, 22 ईयर्स के होंगे, आप लोगों को भी डिमोटिवेट नहीं होना, आपके पास भी अभी अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारी है, तो आप लोग भी हमारे साथ जुड़े रहिए, आप और हम दोनों मिलके ये चैनल चलाएंगे। और दूसरी बात मैं आपको बोल रहा हूँ कि ऑलवेज इंग्लिश न्यूज़पेपर ही प्रेफर करें हिंदी न्यूज़पेपर के ऊपर। वाई? पहली आपकी रीडिंग इंक्रीज होगी, ठीक है। ये बोलने वाली बात है कि मतलब इंग्लिश का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, इंग्लिश एक फॉरेन लैंग्वेज है, बट वो यूज़ है, हर जगह उसका यूज़ है। आपको इंग्लिश एक नेसेसरी जो है वो आपका इंपॉर्टेंस है। अब आप आप लोग इंग्लिश कोर्स मत करिए। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, इंग्लिश स्पीकिंग का कोर्स करते हैं या ये करते हैं वो करते हैं। अरे भाई एक बात बताओ, क्या तुमने हिंदी स्पीकिंग का कोर्स करा था? कहीं हिंदी स्पीकिंग का कोर्स करे थे क्या? नहीं करे थे, तो तुम इंग्लिश स्पीकिंग का कोर्स क्यों कर रहे हो, ठीक है। तो आप अपने अपने एंड से आप बस न्यूज़पेपर पढ़िए, हिंदी न्यूज़पेपर मत पढ़ना। उसमें ये उसमें पता न्यूज़ेस कैसी होती हैं, जैसे आ, दो बच्चों की माँ फरार हो गई अपने आशिक के साथ। अरे ऐसे न्यूज़ेस का हम क्या करें, इट इज़ नॉट रेलेवेंट, ये आपकी सिर्फ मसाला खबर है, ठीक है। तो यही चीज़ मैं आपको बोलना चाह रहा था। इसके अलावा आपको डेडिकेशन से आपको पढ़ाई करनी है। आपको ठीक है, अगर आपको सैनिक स्कूल में जाना है तो वो तो और भी इंपॉर्टेंट है, आपको और मेहनत करनी पड़ेगी। और दूसरा, आपको अगर नहीं भी जाना है तो आप अपना बेस तो स्ट्रॉन्ग कर ही रहे हो ना, आप अपना अपना फ्यूचर का बेस तो स्ट्रॉन्ग कर ही रहे हो ना। तो प्लीज़ आप लोग जो है एटलीस्ट वन, सिर्फ आधे घंटे या 45 मिनट्स की ये वीडियो होने वाली है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है यार। फ्री ऑफ कॉस्ट कौन दे रहा है आज के टाइम पे फ्री, और इंडिया में तो फ्री जो है फट से लपक लिया जाता है। तो आप भी इसका यूज़ करिए, अपने टाइम को इंक्रीज करिए, अपने अपनी कैपेबिलिटी को इंक्रीज करिए। जैसे आप जिम जाते हैं, जिम में क्या होता है, आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हो तो आपके बॉडी में कट्स बनते है कि नहीं, आपकी बॉडी में क्या बनते हैं वो बिस्किट बिस्किट बोलते हैं, वो बनते हैं कि नहीं। तो वो सारे के सारे आपके, जब आप रेगुलर अपनी प्रैक्टिस करते हैं, रेगुलर आप मैथमेटिक्स करते हैं, तो ये जो आपका ब्रेन होता है ना, ब्रेन, इसके ऊपर कर्व्स बनते हैं। और ये मैं अपनी मर्जी से नहीं बोल रहा, आप साइंस पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आपके कर्व्स बनते हैं, और ये कर्व्स इस कर्व्स की तरह नहीं होते। अच्छा आप लोग क्या करो, दो दिन एक्सरसाइज छोड़ दो, ये जो आपके सिक्स पैक्स बने हुए हैं वो गायब हो जाएंगे। बट अगर आप दो दिन एक्सरसाइज नहीं भी करोगे ना, बट इनके जो कर्व्स हैं वो घटने वाले नहीं है या चेंज नहीं होने वाले। तो यही आपको ये जो आपका मूंगफली का वो होता है ना, जो आपका ब्रेन होता है ना, वो बिल्कुल प्लेन होता है एक चॉकलेट की तरह, बट आपको उसको एज अ मूंगफली, वो मूंगफली नहीं, एज अ ग्राउंड नट, जिसे हम वो कहते हैं अखरोट, अखरोट की तरह बनाना है, ऐसे ऐसे शेप वाला। वो तभी बनेगा जब आपकी इंटेलिजेंस बढ़ेगी और जब आप बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हो। तो बहुत सारा लेक्चर हो गया, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। तो आज हम जो है पहला चैप्टर शुरू करने वाले हैं और चैप्टर का नाम है Ratio and Proportion। तो प्यारे बच्चों, अब हम Ratio से शुरू करते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है कि Ratio, देखो आप सभी ने Ratio कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, बट जैसे फॉर एग्जांपल आप लिखते हो two is to three, but वहीं पे आप एकदम से लिख देते हो टू अपॉन थ्री, तो फिर ये फ्रैक्शन ही क्यों नहीं है, क्यों हम इसे Ratio अलग से पढ़ रहे हैं? तो मैं ये आपको चीज़ बताना चाह रहा हूँ। सबसे पहले शुरू करने से पहले जो Ratio होता है ना, वो आपका सेम क्वान्टिटी के दो अलग अलग क्वान्टिटीज़ होते हैं। मतलब मैंने क्या बोला, बड़े ध्यान से सुनना। जैसे फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट्स हैं, देखो स्टूडेंट्स की जब बात हो रही है तो या तो आपके बॉयज़ होंगे या फिर आपके गर्ल्स होंगे, तो यही दो तरह के आपके स्टूडेंट्स हो सकते हैं, या तो बॉयज़ हो सकते हैं, गर्ल्स हो रहे। तो एक ही क्वांटिटी के आपके दो अलग अलग क्वांटिटी की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे हम ऐसा तो नहीं स्टूडेंट्स में आपका बॉयज़ और टीचर्स की बात कर देंगे, वो गलत हो जाएगा। तो आपका सेम क्वांटिटी की बात होती है, लेकिन आपके ये बात आपको याद रखनी है। अब देखो जो कोई भी Ratio होता है वो आपका ए इस टू बी की फॉर्म में लिखा रहता है, ए इस टू बी की फॉर्म में लिखा रहता है, जिसमें ए जो होता है वो एंटीसीडेंट होता है और जी जो बी होता है वो आपका कॉन्सिक्वेंट होता है। ये आपका आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये बात आपको याद रखनी है, बट चलो बेसिक है तो ये आपको याद रखनी है। बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा है नहीं कि इसमें कुछ याद करना है या बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ है या याद करना, बस एक बार आप इसको रिवाइज कर सकते हो। अब देखो दूसरी चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, सिंपलेस्ट फॉर्म। जैसे फोर अपॉन सिक्सटीन आपका लिखा हुआ है और इसको बोलता है कि आप सिंपलेस्ट फॉर्म में इसे कन्वर्ट करो। तो जब आप इसे सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करोगे प्यारे बच्चों, तो इसको आप सबसे पहले टू से कैंसिल करोगे, टू एट टू ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू और फोर टू ज़ा एट, वन अपॉन फोर आ गया, है कि नहीं, वन अपॉन फोर आ गया। अब इससे फर्दर तो ये आपका कैंसिल आउट नहीं हो सकता। तो ये जो आपका, ये जो आपका इसको हम कहते हैं, जब आपका एच सी एफ या हाईएस्ट कॉमन फैक्टर जब आपका वन बच जाता है, जब आपका वन बच जाता है तो मतलब इन दोनों के बीच में अब सिर्फ कॉमन फैक्टर एक ही है और जो है वो आपका वन है, तो इसी को हम कहते हैं ये, ये जो है आपका सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है। अब प्यारे बच्चों आगे बढ़ते हैं। अब देखो कुछ रूल्स होते हैं Ratio के। सबसे पहले जो Ratio का जो कंपैरिजन होता है वो एक जैसी क्वांटिटी के बीच में होता है। फॉर एग्जांपल आपका लेंथ है तो आप लेंथ को ही कंपेयर करोगे, आप लेंथ से वेट का कंपेयर नहीं कर सकते हो। तो लेंथ और लेंथ का ही कंपेयर होता है, वेट और वेट का ही कंपेयर होता है। ये बात आपको याद रखनी है, ये बात आपकी बेसिक वाली चीज है।
अब देखो कुछ प्रॉपर्टीज होती है ratio की। देखो आपका एक बात आपको याद रखना है कि देखो if the numerator and denominator, देखो अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर एक ही ratio से अगर आपका डिवाइड होता है या मल्टीप्लाई होता है तो वो आपका क्या कहलाता है, वो आपका सेम ratio कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर ये फोर अपॉन टू कोई ratio है या फोर इस टू टू अगर कोई ratio है, ठीक है, फोर इस टू टू कोई ratio है और इसमें मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ आपको ऊपर भी थ्री से और नीचे भी थ्री से, तो आंसर क्या आना चाहिए, अगेन फोर अपॉन टू आना चाहिए, ये आपका बोल रहा है। तो इसको अगर आप फर्दर सॉल्व करोगे तो ये ये तो आपका ये आ गया, ठीक है। इसको अगर आप फर्दर सॉल्व करोगे थ्री टू ज़ा सिक्स, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, थ्री टू ज़ा सिक्स, सॉरी सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो ये आ रहा है आपका थ्री टू ज़ा सिक्स, तो यानी टू इस टू वन का ratio है। फिर आप बोलोगे सर यहाँ तो फोर इस टू टू था, बट बट इसको अगर आप फर्दर सॉल्व करोगे तो टू इस टू वन ही तो है ये। तो अगर आप देख पा रहे हो कि ये जो दोनों रेशियोज हैं, अगर आप सिमिलर नंबर से डिनोमिनेटर्स और न्यूमरेटर को मल्टीप्लाई करते हो या आप डिवाइड करते हो तो ये ऑलवेज सिमिलर रहेंगे। तो ये बिल्कुल बेसिक सी बातें थी, कुछ बेसिक सी बातें थी, ये आपको याद रखना। अब आते हैं क्वेश्चंस पे। सबसे पहला क्वेश्चन बोल रहा है ए और बी के जो ratio है, A is to B, A upon B में जो ratio है वो थ्री अपॉन फोर का है और बी अपॉन सी में जो ratio है वो आपका फाइव अपॉन फोर के ratio में। अब देखो आपको याद रखना है कुछ चीज़ें, जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। देखो मैं आपको स्कूल वाले मेथड से भी बताऊंगा और जो आपका कंपटीशन पूछता है उस मेथड से भी बताऊंगा, मतलब जिससे आपको क्वेश्चन जल्दी कर सकते हो। देखो B upon C, B upon क्या, B is equal to five upon four, यही तो बोला है ना, बी इज टू सी को मैं फाइव अपॉन फोर लिख दिया हूँ और A A upon B, A is to B को मैं थ्री अपॉन फोर लिख दिया हूँ। अब देखो जैसे कि आप स्कूल में करते ही होंगे कि आपको इस बी को इक्वल करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है यहाँ पे जो बी है वो यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे जो बी देख पा रहे हो आप, यहाँ पे आप जो बी देख पा रहे हो वो आपका कितना है, वो आपका यहाँ पे फोर है। तो क्या फोर और फाइव दो वैल्यूज हो सकती है एक ही ratio में किसी चीज की? तो नहीं हो सकती है। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों को सिमिलर करना पड़ेगा। सिमिलर कैसे कर सकते हो, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे क्या है, फाइव है और यहाँ फोर है। तो क्यों ना मैं इसको अगर मैं फोर से मल्टीप्लाई कर दूं, नीचे भी करना पड़ेगा ऊपर भी, क्योंकि अगर सिर्फ मैं ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई करूंगा तो ये ट्वेंटी अपॉन फोर बन जाएगा, जो कि एक अल्टीमेटली डिफरेंट फ्रैक्शन बन जाएगा, दो सॉरी डिफरेंट ratio बन जाएगा। लेकिन मैंने क्या बोला, ratio चेंज नहीं होता अगर हम सेम चीज़ों से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। तो मैंने नीचे भी आपका ऊपर भी मैंने आपका किससे मल्टीप्लाई कर दिया, फोर से, और नीचे भी मैंने आपका फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, तो फोर फोर ज़ा कितना हो गया, फोर फोर ज़ा आपका सिक्सटीन हो गया। सेम प्यारे बच्चों आपका ऊपर भी चलेगा, ऊपर आपको ठीक ये वाले से करना है, मतलब यहाँ आपको इसके उल्टे से करना है फाइव से, और ये फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन हो जाएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। अब आप देख पा रहे होगे जो बी है वो मैंने सिमिलर कर लिया है। तो अगर आपसे मैं पूछूं A is to B is to C का ratio कितना होगा, तो आप देख पा रहे हो ए तो फिफ्टीन है, बी आपका ट्वेंटी है और सी आपका सिक्सटीन है। अगर ये फर्दर कैंसिल आउट हो रहे हैं तो आप कैंसिल करेंगे, बट इसमें कोई भी आपका कॉमन आपका फैक्टर नहीं है, तो आप इसको कैंसिल नहीं कर सकते हो। चलो लेकिन ये तो मेथड हो गया जो आप स्कूल में यूज करने वाले हो, बट सबसे बेस्ट मेथड क्या है जो मैं आपको सिखाने वाला हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल बोल रहा है ए इस टू बी, आप लिख लो A is to B is to C, जो आपको ये आपको पूरा का पूरा लिख लो, पूरा फ्रैक्शन। अब देखो ए इस टू बी जो है वो आपका थ्री इस टू फोर है, है ना, और बी इस टू सी कितना है, फाइव इस टू फोर है। अब क्या करो, अब ऐसा करो, इसके नीचे डालो एक लाइन। अब देखो इसके साइड जो है सेम यही नंबर इधर उतार दो, फाइव के साइड इधर फाइव और फोर के साइड इधर फोर, है ना, जो अगला वाला गैप है वो आपका फिल हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो फोर फोर ज़ा क्या हो जाएगा सिक्सटीन, ये हो जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। तो ये मेथड देखो बिल्कुल आपको एक ही एक ही उसमें करना पड़ेगा, एक ही स्टेप में करना पड़ेगा, और ये पूरा आपका A is to B is to C का आंसर आ चुका है। तो ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से आप सभी को समझ आया होगा, ठीक है। चलो अब अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं। ये देखिए ये थोड़ा सा लंबा क्वेश्चन है। अब देखो इसमें क्या करना है, ए अपॉन बी जो है वो आपको थ्री अपॉन फोर दिया हुआ है। ए अपॉन बी जो है वो कितना दिया हुआ है, ए अपॉन बी आपको दिया हुआ है थ्री अपॉन फोर। फिर उसके बाद बी अपॉन सी दिया हुआ है कितना, फाइव अपॉन फोर। फिर उसके बाद सी अपॉन डी दिया हुआ है, वो कितना दिया हुआ है, थ्री अपॉन टू। और आपसे पूछ रहा है A is to B is to C is to D निकालो। देखो अब आप यहाँ पे निकालोगे तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सी को सेम करना पड़ेगा, फिर आपको बी को सेम करना पड़ेगा। तो इसमें पहले मैं सी को सेम करूंगा तो यहाँ मैं फोर से मल्टीप्लाई करूंगा, नीचे भी फोर से मल्टीप्लाई, यहाँ मेरे को इसके ठीक उल्टे से मुझे यहाँ मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे जो बी है वो अब क्या बन चुका है फिफ्टीन अपॉन ट्वेल्व, और यहाँ पे सी जो बन चुका है वो बन चुका है ट्वेल्व अपॉन एट। बना है कि नहीं बना? अब देखो सी तो सेम हो गए, लेकिन बी यहाँ फोर है, यहाँ फिफ्टीन है, तो मुझे यहाँ फोर से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी ऊपर नीचे, और यहाँ मुझे करनी पड़ेगी फिफ्टीन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई। तो ये हो जाएगा फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, और ये हो जाएगा फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, और यहाँ पे भी आपका ये सिक्सटी हो जाएगा। अब ये आपका ट्वेल्व फोर ज़ा कितना हो जाएगा फोर्टी एट, ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट हो जाएगा। अब देखो अभी भी देखो अब क्या हो गया, सी डिफरेंट हो गया, तो सी को आपको क्या करना पड़ेगा, फोर से मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी, तो ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट हो जाएगा और एट फोर ज़ा थर्टी टू। तो अब देखो अब आप A is to B is to C जो है, A is to B is to D निकाल सकते हो। कितना आपका ए जो है वो कितना आ गया, फोर्टी फाइव आ चुका है, बी सिक्सटी आ चुका है, फिर उसके बाद सी आपका फोर्टी एट आ चुका है, और डी जो है वो आपका ये सी है, ये सी है, और डी जो है वो आपका कितना आ चुका है, थर्टी टू आ चुका है। जो कि अब आपको क्या करना पड़ेगा, फोर्टी फाइव सिक्सटी, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये अगर मैं पूरा का पूरा इरेज करता हूँ क्योंकि मुझे ए बी और सी तो पता चल ही गया है, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे प्यारे बच्चों तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, इन सभी को इक्वल करना पड़ेगा, इन सभी को इक्वेट करना पड़ेगा, ए की जगह पे ए की वैल्यू, बी की जगह पे बी की वैल्यू। तो अब देखो ए की जगह पे क्या आ गया 45, बी की जगह पे क्या आ गया 60, सी की जगह पे क्या आ गया 48 और डी की जगह पे क्या आ गया 32। अब देखो इसमें से कुछ कॉमन है तो आप बोलोगे सर ये फाइव की टेबल में जाता है बट इनमें से कोई नहीं जाता है, न थ्री की टेबल में ये जाता है ये जाता है बट थर्टी टू नहीं जाता है, तो ये इसका करेक्ट आंसर है। ऐसे करके आपको करना पड़ेगा। बट अदर वे राउंड अगर आप करो जैसे मैंने आपको बताया है, जैसे मैंने आपको कैसे बताया, A is to B is to C is to D लिख लो, ठीक है। फिर उसके बाद ए इज टू बी कितना है, थ्री इज टू फोर, और फिर उसके बाद बी इज टू सी कितना है, बी इज टू सी है फाइव इज टू फोर, और सी इज टू डी कितना है, थ्री इज टू टू, ठीक है। इसके नीचे एक लाइन खींच लो, ठीक है। अब देखो ये थ्री इज टू फोर है, यहाँ पे फाइव नहीं है, तो यहाँ पे आप बिल्कुल इसके आगे क्या आना चाहिए, इसके बिल्कुल एडजेसेंट फाइव आना चाहिए, यहाँ पे फाइव आना चाहिए, यहाँ पे थ्री नहीं है तो यहाँ पे थ्री आना चाहिए, ठीक है, यहाँ पे भी थ्री आना चाहिए, ठीक है, समझ आ गया। अब यहाँ पे फोर नहीं है तो यहाँ पे भी फोर आएगा, यहाँ पे भी फोर आएगा, यहाँ पे आपका फोर नहीं है तो यहाँ पे भी आपका फोर आएगा। तो अब इसको आप सॉल्व करोगे, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, इसको सॉल्व करोगे फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री ज़ा फोर्टी एट, इसको सॉल्व करोगे फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, फिर इसको सॉल्व करोगे फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव। तो ये देखो, अब आप खुद बताओ कि कौन सा मेथड ईजी है, समझ आया कि यहाँ तक या नहीं आया। मेरे ख्याल से आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है वो अच्छे से समझ आ गया होगा। तो चलो ये क्वेश्चन अगर समझ आ गया तो फिर अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं। देखो अब ये क्वेश्चन जो है वो सैनिक स्कूल का ही पूछा गया क्वेश्चन है, जिसमें आपको A is to B is to C is to D निकालना है। आपको क्या निकालना है, A is to B is to C is to D निकालना है। तो अगेन मैं इस वाले मेथड से कर रहा हूँ। ए इज टू बी कितना है, थ्री इज टू फोर है, ठीक है। बी इज टू सी कितना है, फाइव इज टू सेवन है। अच्छा, सी इज टू डी कितना है, थ्री इज टू फाइव है, ठीक है। ये हमको ऑलरेडी गिवन है। अब यहाँ पे बड़े ध्यान से देखो प्यारे बच्चों, यहाँ बड़े ध्यान से देखो, नजर यहाँ टिकाना। ये फाइव है तो इसके बगल में भी आपका फाइव आ जाएगा, ठीक है। कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको पता चले जो क्वेश्चन में दिया है वो आपका अलग कैसे है। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका ये ये चीज़ आपका फाइव हो जाएगा। ये फोर है तो यहाँ पे भी फोर और यहाँ पे भी फोर, ये सेवन है तो यहाँ भी सेवन, ये थ्री है तो यहाँ भी थ्री, यहाँ भी थ्री। बस अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फिफ्टीन थ्री, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, सेवन थ्री ज़ा twenty one, twenty one into four, चार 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 दूना, हाँ एक मिनट, अरे एक मिनट, हाँ तो इसको मल्टीप्लाई करो। इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, सेवन थ्री ज़ा twenty one, twenty one into four eighty four, ये आपका एट्टी फोर आ गया। अब इसको फर्दर करो, सेवन फोर सेवन ज़ा twenty eight, twenty eight into five, तो ट्वेंटी एट इंटू फाइव हो जाएगा, फाइव एट ज़ा फोर्टी, कैरी फोर, फाइव टू ज़ा टेन और वन फोर्टी, ठीक है। अब देखो ये सभी आपके ये आंसर्स आ गए। अब देखो कोई भी कॉमन नहीं है, देखो इसमें आपको कट करने का भी पता चल जाएगा। जैसे अगर कोई चीज़ तीनों चीज़ में आ रही है, तीनों चीज़ में आनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल थ्री को मैं कट करने की कोशिश करूँ, थ्री को मैं यहाँ से कट कर सकता हूँ, यहाँ से कट कर सकता हूँ, यहाँ से कट कर सकता हूँ, बट यहाँ से नहीं कट कर सकता। तो आपको ये बात याद रखना होगा कि जब थ्री तीनों चीजों में होगी तभी आप कट कर पाओगे, तभी आप क्या कर पाओगे, कट कर पाओगे, नहीं कट वरना नहीं कट कर पाओगे। तो इसका करेक्ट आंसर जैसे कि आप देख सकते हो forty five, sixty, eighty four and one hundred and forty इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है।
इतना समझ में आ गया, यहाँ तक का आपको लॉजिक समझ आ गया होगा। तो अब अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ रहे हैं प्यारे बच्चों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। अब इस क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही आराम से क्वेश्चन करेंगे। A upon three, B upon four, C upon seven की वैल्यू दी हुई। अब आपसे पूछ रहा है A plus B plus C upon C की वैल्यू क्या होगी। इधर देखो, अगर A upon three is equal to B upon four है, ठीक है, A upon three is equal to B upon four है, थ्री मैं अच्छा बना रहा हूँ, ठीक है, A upon three is equal to B upon four है और is equal to आपका सी अपॉन सेवन है। अब आपसे पूछ रहा है कि A plus B plus C इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो ये सारे आपस में इक्वल है, क्यों ना हम इन सबको एक कांस्टेंट चीज के इक्वल रख लें। तो मान लिया हमने इन सबको के के इक्वल रख लिया, ठीक है। तो अब मैं अगर आपसे ए की वैल्यू पूछूं तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री के हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। A upon three is equal to K है, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री के हो जाएगी, है कि नहीं। और बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बी की वैल्यू हो जाएगी फोर के और सी की वैल्यू हो जाएगी आपकी सेवन के। बस अब इसमें आपको पुट करनी है, बहुत ही easy, A plus B plus C यानी three K plus four K plus seven K, तो three K plus four K plus seven K है कि नहीं, और अपॉन में सी आना चाहिए, और सी क्या है आपका सेवन के है। तो प्यारे बच्चों इन सबको जब आप ऐड करोगे तो ये आ जाएगा आपका फोर्टीन के अपॉन आपका सेवन के। अब देखो के से के कैंसिल हो गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, टू इसका करेक्ट आंसर है, जो कि आपको ऑलरेडी ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी। ये आपका सैनिक स्कूल का ही क्वेश्चन है, बहुत बारी ये सैनिक स्कूल और rms में पूछा गया क्वेश्चन है, तो ये आपका टू यहां से आपका करेक्ट आंसर आता है। क्या ये इतना लॉजिक समझ आता है आपके? चलो, तो ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था, ठीक है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था। अब इसके आगे बढ़ते हैं, आगे क्या बोलता है कि अगर one upon X, one upon Y, one upon Z जो है वो टू अपॉन थ्री है, two is to three is to five है, तो आपसे पूछ रहा है एक्स वाई और जेड कितना होगा, X is to Y is to Z की वैल्यू आपसे पूछ रहा है। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, देखो one upon X is to one upon Y is to one upon Z आपका दिया हुआ है two is to three is to five. अब देखो आपको x is to Y is to Z निकालना है, तो x is to Y is to Z जो हो जाएगा वो इसका रेसिप्रोकल कराना हमने, तो इधर भी रेसिप्रोकल कर दो, तो one upon two, one upon three, one upon five हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, अब आपको करना क्या है, क्योंकि इसमें जो है ये सारे के सारे न्यूमरेटर्स के रेसिप्रोकल्स हैं, तो आपको इसका एलसीएम लेना पड़ेगा। अब जब आप इसका एलसीएम ले लोगे तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी इसका एलसीएम आ जाएगा, थर्टी इसका एलसीएम आ जाएगा। अब टू को थर्टी से कैंसिल करोगे तो क्या हो जाएगा, फिफ्टीन है कि नहीं, थ्री को थर्टी से करोगे टेन और फाइव को थर्टी से करोगे सिक्स, ठीक है। तो इसका आंसर जो है वो fifteen ten is to six six आ गया, fifteen is to ten is to six आ गया। लेकिन अब ये देखो ये फर्दर भी कैंसिल हो रहा है, फर्दर किससे कैंसिल हो रहा है तो ये आपको देखना है, तो ये किसी से भी फर्दर कैंसिल नहीं हो रहा है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया, fifteen ten is to six इसका करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है। तो बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, ऐसे ही लाजवाब क्वेश्चन हम करने वाले हैं, तो आप लोग प्लीज आप लोग वीडियो को शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए, ठीक है, और लाइक तो करना ही है। An amount of rupees nine fifty is distributed among A, B and C. मतलब 950 जो रुपीज थे वो आपका डिस्ट्रीब्यूट हुआ ए, बी और सी के बीच में इन द ratio 5, 11 और 3, ठीक है। मतलब सी वाले को बहुत कम पैसा मिला हुआ है, सी वाले को सिर्फ तीन रुपए मिले हुए। What is the difference between the share of B and A, तो बी और ए के बीच में जो शेयर डिफरेंस होगा वो आपका क्या होगा। जैसे आप स्कूल मेथड तो करते ही हो कि ए को मान लो हमने ए शेयर, ए के शेयर को मिला होगा, ए को शेयर मिला होगा, आप आपने बोल दिया फाइव एक्स रुपीज, ठीक है, और बी को मिला होगा बी शेयर, तो आप बोलोगे सर बी को मिला होगा इलेवन एक्स रुपीज। अब सी शेयर क्या होगा, तो सी को मिला होगा आपका कितना, आपका थ्री एक्स। तो अब देखो इन तीनों को ऐड करेंगे तो टोटल अमाउंट हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अगर इसे थ्री फाइव एक्स मिल रहा है, इसे इलेवन एक्स मिल रहा है, इसे थ्री एक्स मिल रहा है, तो टोटल कितना मिल रहा है, टोटल नाइन फिफ्टी मिल रहा है। तो आप ऐड करोगे five x plus eleven x plus three x, जब आप इसको ऐड करोगे तो ये टोटल नाइन फिफ्टी हो जाएगा, है कि नहीं। अब इसको ऐड करो फाइव और थ्री एट, एट और one nineteen, nineteen x is equal to nine fifty, है कि नहीं। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नाइनटीन फाइव ज़ा उन्नीस पंचे पिचानवे, और एक्स की वैल्यू फिफ्टी हो चुकी है। अब प्यारे बच्चों क्वेश्चन क्या बोलता है, what is the difference between the share of B and A. B और ए के शेयर में कितना डिफरेंस है। अब बी को इलेवन एक्स रुपीज मिल रहा है और ए को फाइव एक्स रुपीज मिल रहा है, तो डिफरेंस कितना है, eleven x minus five x, यानी सिक्स एक्स का डिफरेंस है, है कि नहीं। और एक्स की वैल्यू कितनी है, फिफ्टी है, तो सिक्स इंटू फिफ्टी यानी सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, तो थ्री हंड्रेड इसका करेक्ट आंसर है, जो कि डी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है थ्री हंड्रेड। ये तो हो गया जो आप स्कूल में मेथड करते हो, और अगर आपको स्कूल में अगर आपसे पूछा गया ये क्वेश्चन तो आप इसे ऐसे ही करोगे। लेकिन अब आपको ये सब करने की जरूरत नहीं है। क्यों एक्स के पीछे भागना, वो खुद किसी के पीछे भाग लिए और तुम एक्स के पीछे पड़े हुए हो, वो तो खुद निकल गई है पता नहीं किसी के पीछे, है कि नहीं। तो तुम्हें भी पढ़ाई के पीछे निकलना है, ठीक है, उसको छोड़ो। तो एक्स वाला मेथड हम नहीं करेंगे, क्या करेंगे हम, यहाँ ध्यान से सुनो, हम ले लेंगे कि मान लो एक यूनिट मतलब वन पैसा जो है वो आपका x की जगह पे वन ले लेंगे, तो यानी इसे मिला होगा पांच रुपए, इसे मिला होगा इलेवन रुपीज, इसे मिला होगा थ्री रुपीज। मतलब ए को मिला होगा पांच रुपीज, बी को मिला होगा कितना इलेवन रुपीज, और सी को मिला होगा थ्री रुपीज। लेकिन टोटल कितना मिल रहा है उन्हें नाइन फिफ्टी। तो अकॉर्डिंग टू अस हमें कितना मिल रहा है, तो हम हम कितना दे रहे हैं उसे, तो आप बोलोगे सर तीनों को नाइनटीन रुपीज मिल रहा है, बट अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन तो नाइन फिफ्टी मिल रहा है, तो नाइनटीन की वैल्यू कितनी है नाइन फिफ्टी, यानी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन की वैल्यू फिफ्टी हो जाएगी। मतलब आपका अगर वन की वैल्यू फिफ्टी हो गई तो बस अब आपसे क्या पूछ रहे हैं, difference between the share of B and A, B और ए को कितना कित, के शेयर में कितने का डिफरेंस है। तो अकॉर्डिंग टू अस बी को इलेवन रुपीज मिला है, सी को फाइव रुपीज मिला है, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कितने का डिफरेंस है तो आप बोलोगे सिक्स रुपीज का डिफरेंस है, या फिर आप बोल सकते हो सर सिक्स यूनिट का डिफरेंस है। हमने बोला है ना, आपको ये बात याद रखनी है, या एक और बार मैं समझा देता हूँ, आपको क्लियर नहीं हुआ होगा तो इधर देखो, हम क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं एक यूनिट, हम मान रहे हैं जो पैसा है वो एक्स नहीं वन यूनिट मिला। अब देखो अकॉर्डिंग टू अस ए को कितना मिला, तो ए को मिला है आपका कितना फाइव यूनिट्स, सी को कितना मिला हुआ है, सी को थ्री यूनिट्स और बी को मिला हुआ है इलेवन यूनिट्स, और टोटल टोटल कितना मिला हुआ है इन्हें नाइनटीन यूनिट्स। इतनी फास्ट आपको वहां पेपर में क्वेश्चन करना है। और नाइनटीन यूनिट्स की वैल्यू कितनी है, टोटल टोटल पैसा मिला हुआ नाइन फिफ्टी, तो यानी नाइनटीन यूनिट्स की वैल्यू जो नाइन फिफ्टी है, तो वन यूनिट की कितनी हो जाएगी, वन यूनिट की आपकी फिफ्टी हो जाएगी। अब आपसे पूछ रहा है difference between C and B, C और बी के डिफरेंस के पीछे, नहीं सॉरी बी और ए के बीच का डिफरेंस पूछ रहा है, तो 11 में से 5 माइनस करोगे तो 6 आएगा, तो यानी 6 यूनिट की डिफरेंस पूछ रहा है, तो 6 यूनिट की कितनी हो जाएगी, 1 यूनिट की 50 है तो 6 यूनिट की 6 से मल्टीप्लाई कर दो 300, तो 300 इसका करेक्ट आंसर आ गया। समझ रहे हो ना, एक चॉकलेट की अगर तीस रुपए तो अगर पांच चॉकलेट की मैं पूछूं तो कितना हो जाएगा, थर्टी रुपीज, तो मल्टीप्लाई ही तो करना है। चलो अब प्यारे बच्चों अगले क्वेश्चन की तरफ को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। क्वेश्चन बोलता है द सम, ये क्वेश्चन जो है वो सैनिक स्कूल का ही है। The numbers are in the ratio nine is to eleven, if the sum of these two number is nine is to eleven, if the sum of these number is six sixty, find the difference between the numbers. अच्छा ये क्वेश्चन थोड़ा सा ओवरलैप कर चुका है, यहाँ पे इसे कट कर दो इस पॉइंट को, ठीक है। बोल रहा है कि two numbers are in ratio nine is to nine is to eleven के Ratio में है। बोल रहा है if the sum of these number is six sixty, मतलब इन दोनों को ऐड करने पे सिक्स सिक्सटी आ रहा है, तो आपसे पूछ रहा है डिफरेंस कितना है उन दोनों के नंबर्स के बीच में। अब आपको अगर शॉर्ट ट्रिक पता है तो बहुत ईजी है, नाइन और इलेवन कितना होता है, आप रफ में करोगे तो ट्वेंटी होता है, ट्वेंटी यूनिट्स की वैल्यू कितनी है, सिक्स सिक्सटी है, तो यानी एक यूनिट की कितनी हो जाएगी, थर्टी थ्री। अब डिफरेंस पूछ रहा है, डिफरेंस मतलब नाइन और इलेवन में से माइनस कर दो, कितना हो गया, टू, टू की वैल्यू पूछ रहा है, तो टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टी थ्री इंटू टू, यानी टू थ्री ज़ा सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्सटी सिक्स इसका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। बट बाय the way अगर यही क्वेश्चन आपको स्कूल में पूछा गया तो स्कूल वाले इत, इतना ज़्यादा मैथ्स नहीं समझ पाते, तो आपको यहाँ ध्यान देना है कैसे आप उसे करोगे, कैसे आप उसे टैकल करोगे। बोला two numbers are in ratio, तो यानी वन नंबर को रख लो, क्या वन नंबर हो जाएगा आपका नाइन एक्स और अदर नंबर क्या हो जाएगा, अदर नंबर जो है वो आपका हो जाएगा इलेवन एक्स, ठीक है। तो आपको ये पूछ रहा है कि कितना आपका दोनों को ऐड करने पे सिक्स सिक्सटी आ रहा है, eleven x plus nine x को अगर मैं ऐड कर दूं तो वो सिक्स सिक्सटी आ रहा है, तो टोटल कितना हो गया ट्वेंटी एक्स, ट्वेंटी एक्स की वैल्यू सिक्स सिक्सटी है ना, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो आप बोलोगे sir three three thirty three rupees हो जाएगी, जीरो से जीरो, आप इसे फर्दर कैंसिल भी कर सकते हैं, ट्वेंटी यहाँ मल्टीप्लाई में उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो x की वैल्यू थर्टी थ्री होगी, x की वैल्यू थर्टी थ्री होगी। अब पूछा डिफरेंस कितना है, इलेवन एक्स में इसे मिला, नाइन एक्स इसे मिला, तो यानी टू एक्स का डिफरेंस है, तो टू इंटू थर्टी थ्री, तो इसका करेक्ट आंसर सिक्सटी सिक्स है। बट मैं चाहूँगा कि आप शॉर्ट ट्रिक से करिए, खास तौर से जो लोग कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, जो लोग घर पे बैठ के कुछ भी नहीं कर रहे, मूंगफली छिल रहे हैं, तो वो लोग तो लॉन्ग ट्रिक से कर सकते हैं, उनके पास तो टाइम ही टाइम है।
अब बोला है what must be added to each terms of the ratio this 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 so the ratio so it become आपका थ्री अपॉन फोर, ठीक है। तो देखो एक तो ये तरीका है कि बिल्कुल आप बेसिक से करो कि forty nine is to sixty eight में क्या ऐड करूं कि रेशियो जो है वो थ्री बाई फोर बन जाए, यही तो बोल रहा है ना question, what must be added to each term, मतलब एक जैसा ही ऐड करना है ताकि जो रेशियो है वो थ्री इज टू फोर बन जाए। तो आप क्या करो, एक तो बेसिक तरीका forty nine plus x upon sixty eight में अगर मैं x को ऐड कर देता हूं तो रेशियो कितना बन जाता है थ्री अपॉन फोर। इसको सॉल्व कर दो, ये क्रॉस मल्टीप्लाई में इधर चला जाएगा, ये इधर चला जाएगा, four into forty nine plus x is equal to three into sixty eight plus x, ठीक है। इसको आप ऐसे कर लो, फिर आप इसे फर्दर सॉल्व करोगे तो ये आपका हो जाएगा चार नम छत्तीस कैरी तीन वन नाइन्टी सिक्स है नहीं, plus four x is equal to कितना हो जाएगा थ्री एट ज़ा twenty four carry two three six ज़ा एटीन, एटीन और टू ट्वेंटी प्लस थ्री एक्स। अब इसमें से आप क्या करो, थ्री एक्स को इधर ले जाओ तो यानी ये एक्स हो जाएगा और two zero four minus one ninety six करोगे तो यानी ये हो जाएगा आपका एट, है कि नहीं, ये आपका एट हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर एट हो गया, जो कि आपका आ, स्कूल में जैसे आप करते हो, ये आपका सिंपल मेथड है, बिल्कुल ही इलेबोरेट नहीं करा है, इलेबोरेटेड मेथड है बिल्कुल ही। बट क्वेश्चन क्या बोल रहा है और आंसर क्या बोल रहा है वो आपको कंपटीशन में दोनों दिमाग खोलने पड़ते हैं। क्या बोल रहा है, इन इन दोनों में मैं क्या ऐड करूँ कि थ्री बाई फोर की रेशियो में आ जाए, तो आप ऑप्शन से जाओ ना। सबसे पहले आपने क्या करा, 49 प्लस कितना करा, 49 प्लस 68 में दोनों में आपने 11 ऐड करा, इसमें भी 11 ऐड करा, इसमें भी, तो नाइन वन ज़ा टेन, नाइन और वन टेन, कैरी वन, चार और एक पाँच एक छः, एट वन नाइन, सिक्स और वन सेवन। तो ये तो कहीं से आपका फोर का वो ही नहीं है, क्या कहते हैं, फोर का मल्टीपल ही नहीं है, तो यानी ये तो इलेवन तो ऑप्शन में नहीं है, तो ये गलत हो गया। अब आप गए फोर्टी नाइन प्लस टेन अपॉन आपका सिक्सटी एट प्लस टेन, है कि नहीं, तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो nine four one five eight six और वन सेवन, ये देखो फिफ्टी नाइन जाएगा ही नहीं। फिफ्टी नाइन क्यों नहीं जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि फिफ्टी नाइन जो है वो आपका क्या नहीं है, आपका थ्री का फैक्टर नहीं है, तो थ्री टू फोर के रेशियो में वो कटेगा ही नहीं। अब देखो ये भी गलत हो गया। अब सेवन और एट बचा है, सेवन और एट में सबसे पहले forty nine upon sixty eight में क्या करो, आप सेवन ऐड करो, ठीक है, दोनों में सेवन ऐड करोगे तो नाइन और वन टेन, टेन और सिक्स सिक्सटीन, कैरी वन फोर और वन फिफ्टी सिक्स, और ये हो जाएगा सेवन सेवन फोर्टीन और वन फिफ्टीन, हाँ कैरी वन सिक्स और वन सेवन, तो यानी ये हो सकता है। बट अगेन देखो ये आपका क्या होना चाहिए, फोर होना चाहिए नीचे, क्या ये फोर का फैक्टर है, नहीं है, ये सॉरी फोर का मल्टीपल है, नहीं है, तो यानी फोर भी सेवन भी इसका करेक्ट आंसर नहीं है। तो बस बचा क्या एट, एट को आप टिक कर दो, और अगर आपको अभी मेरी बात पे भरोसा नहीं आ रहा है तो मैं आपका एट रख के भी करवा देता हूँ। देखो forty nine plus eight plus sixty eight plus eight. अब आपको पता है फोर्टी नाइन प्लस एट करने पे कितना हो जाएगा, नाइन और वन टेन, टेन और सेवन सेवनटीन, कैरी वन, फोर और one five, fifty seven, eight eight sixteen, carry one, six और वन सेवन। अब देखो ये आपका फोर का टेबल में जाता है, ये यस ये जाता है, फोर वन ज़ा फोर, फोर के बाद फोर के बाद फाइव सिक्स सेवन, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है, नाइनटीन फोर ज़ा, यानी नाइनटीन फोर ज़ा नाइनटीन की टेबल में जा रहा है। तो यानी अगर आप ध्यान से देखोगे तो नाइनटीन फोर ज़ा क्या होता है आपका, नाइनटीन फोर ज़ा सेवेंटी सिक्स होता है, और नाइनटीन थ्री ज़ा आपका क्या होता है, नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन होता है। तो थ्री टू फोर का रेशियो आ गया जो कि बिल्कुल करेक्ट है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो गया, है कि नहीं। तो ये बहुत ही ईजी क्वेश्चन था, बिल्कुल ही टुच्चे लेवल का क्वेश्चन था। अब देखो, the sum of two numbers be forty and their difference is four, what is the ratio between the numbers. बोल रहा है कि दो नंबर्स को अगर मैं सम करूं तो उनका जो है सम जो है वो 40 होता है और उनका जो डिफरेंस होता है वो आपका 4 है। मतलब x प्लस वाई करने पे आपका आता है 40 और x माइनस वाई करने पे आता है आपका कितना, आपका 4 आता है, ठीक है। अब देखो इसमें एक लगता है आपका कॉन्सेप्ट, देखो या तो आप क्या करो, यहां से आप ऐसा करो x is equal to क्या कर दो, 4 प्लस वाई कर दो, है कि नहीं, और x is equal to four plus plus y करोगे तो x की जगह पे आपको क्या रखना है, फोर प्लस वाई, पहली वाली इक्वेशन में रख दो इसकी x की जगह पे four plus y plus y is equal to forty, ये आ जाएगा कितना, फोर में से ये गया तो thirty six, two y is equal to thirty six, तो y is equal to कितना आ जाएगा एटीन, y की वैल्यू एटीन आ गई। अब y की वैल्यू इनमें से किसी एक में पुट कर दो, चाहो इसमें चाहो इसमें। अब देखो इस वाले में पुट करूँ तो x minus eighteen is equal to कितना हो जाएगा फोर, तो x is equal to कितना हो जाएगा फोर प्लस एटीन, तो एटीन प्लस फोर कितना होता है ट्वेंटी टू, तो x की वैल्यू 22 होगी। तो यानी y जो है वो आपका 18 आ रहा है और x जो है वो आपका ट्वेंटी टू आ रहा है। तो रेशियो बोल रहा है तो x is to Y पूछ रहा है क्योंकि हमने पहले x लिया है, तो x की जगह पे 22, y की जगह पे 18। अब देखो ये हो जाता नाइन टू जा एटीन, इलेवन टू जा twenty two, eleven is to nine इसका करेक्ट आंसर है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। या तो आप ऐसे करो। फिर एक कॉन्सेप्ट आता है साइमल्टेनियसली सॉल्व करना। साइमल्टेनियसली सॉल्व करना मतलब होता है x plus y is equal to क्या हो जाएगा आपका 40 दिया हुआ है, x minus y is equal to आपका क्या दिया हुआ है 4 दिया हुआ है। अब अगर आप देखो ये दोनों टर्म्स जो है वो सेम है, दोनों जगह आप x x और y y y y देख रहे हो, ठीक है। अब आप क्या क्या करो, या तो इन सबको प्लस कर दो। अगर मैं प्लस करूंगा तो यहाँ पे साइन क्या हो जाएगा, प्लस का ही रहेगा, यहाँ पे भी प्लस का ही रहेगा और यहाँ पे भी प्लस का ही रहेगा। अब देखो ये साइन जो होता है आपका प्लस और प्लस, देखो माइनस में भी चेंज नहीं होगा, तो यानी एक मिनट, यहाँ पे प्लस का नहीं रहेगा, यहाँ पे माइनस का रहेगा ना, क्योंकि आपको पता है ना जब आप प्लस करते हो किन्हीं भी दो चीजों को तो उनका साइन चेंज नहीं होता है। जैसे फोर प्लस फोर करूंगा तो साइन चेंज थोड़ी हो जाएगा, प्लस ही रहेगा। या फोर माइनस फोर करूंगा, फोर माइनस प्लस फोर करूंगा तो यानी आपका क्या हो जाएगा फोर माइनस फोर ही होगा, तो साइन जो है वो चेंज नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे आपको पता है प्लस, यहाँ पे फिर से मैंने प्लस लगा दिया, ये माइनस हो जाएगा, तो यानी ये वाई से वाई कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। जब आप इसे सॉल्व करोगे दोनों को साथ प्लस करोगे तो एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा टू एक्स, और यहाँ पे हो जाएगा forty plus four forty four, x की वैल्यू कितनी आ जाएगी ट्वेंटी टू, एक्स की वैल्यू ट्वेंटी टू आ गई। अब किसी एक में पुट कर लो, ऊपर वाले में चाहे नीचे वाले में, तो एक्स की value twenty two minus y is equal to four हो गया, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वाई इधर चला जाएगा आपका और फोर इधर आ जाएगा, ट्वेंटी टू में से फोर माइनस करोगे तो आपका एटीन आ जाएगा। तो फिर उसके बाद फर्दर आपको वैसे ही करना है। तो यही चीज़ आप माइनस करके भी कर सकते थे। माइनस करके कैसे करते, इधर देखो, ये देखो, यही चीज आप क्या कर सकते थे, माइनस करके कर सकते थे। कैसे, आपको पता है कि the sum of the two numbers is आपका फोर्टी है, ठीक है, x माइनस वाई कितना हो जाएगा आपका फोर हो जाएगा। इसको सॉल्व करते हो तो ये माइनस हो जाएगा, क्योंकि प्लस के साथ वाला क्या हो जाता है माइनस, माइनस के साथ वाला प्लस हो जाता है, प्लस यहाँ पे आपका प्लस, क्योंकि साइन चेंज हो जाता है ना, ये ये वाला माइनस होगा, सॉरी, क्योंकि साइन चेंज हो जाता है जब आप माइनस करते हो। तो जब आप x में से x माइनस करोगे तो कट जाएगा, अब बचा क्या plus y plus y two y हो जाएगा, और यहाँ पे forty minus four thirty six, तो y की वैल्यू कितनी आ गई, y की वैल्यू एटीन आ गई। अब यहाँ से आप x निकाल लो, किसी एक में पुट करके x निकाल लो, बस बहुत ईजी, ठीक है। तो ये आपका मैंने इतने क्वेश्चंस जो हैं वो मैंने अभी तक करा दिए हैं। अगर यहाँ तक का आपको समझ आ गया है तो बताओ मेरे को पहले तो। तो प्यारे बच्चों, होप आप हमने बहुत सारे क्वेश्चंस कर लिए हैं। इसका पार्ट टू बहुत जल्दी अपलोड होगा चैनल पे, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग तब तक शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, और अगर आपको कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करिए कि सर मुझे ये सीखने को मिला, या मेरी मैथ्स जो है आपके वजह से जो है ये चीज़ मेरे को नहीं आज मुझे समझ आई है। तो ये सुन के मुझे भी अच्छा लगेगा और मेरे अंदर भी एक मोटिवेशन जागेगा। तो आज का ये वीडियो यहीं पे कंप्लीट करते हैं और इसका पार्ट टू बहुत जल्दी आने वाला है। तो tata, bye bye, take care and God bless you all.